एक महात्मा बाढ़ के पानी से अपना बचाव के लिए भगवान का इंतजार करते रहते हैं, लेकिन किसने सोचा भी नहीं होगा कि एक रोचक तथ्य सामने आएगा जो महात्मा की आंखें खोल देगा। एक गांव में एक बहुत बड़े मुनि रहते थे जो हमेशा भगवान कृष्ण की पूजा और तपस्या में लगे रहते थे। वे दिन रात भगवान कृष्ण का नाम लेते, भजन गाते और बड़ी श्रद्धा से पूजा करते। गांव के लोग उनकी बहुत इज्जत करते थे और उनकी भक्ति देखकर हैरान होते थे। मुनि को भगवान कृष्ण पर पूरा भरोसा था। एक दिन गांव में बहुत बड़ी बाढ़ आ गई। चारों तरफ पानी ही पानी फैल गया और सभी की जान को खतरा हो गया। गांव के लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। कोई ऊंची जगह की तरफ जा रहा था तो कोई गांव छोड़कर ही जा रहा था। लेकिन सबने देखा कि मुनि एक पेड़ के नीचे बैठे हुए ध्यान कर रहे हैं और भगवान कृष्ण को याद कर रहे हैं। गांव वालों ने उन्हें भी साथ चलने के लिए कहा, पर मुनि ने जवाब दिया, तुम अपनी सुरक्षा करो, मेरी सुरक्षा भगवान कृष्ण करेंगे। ये सुनकर सब लोग चले गए। पानी और भी ज्यादा बढ़ता गया और मुनि के घर में भी भर गया। तभी वहां एक नाव आई। चलिए, मैं आपको सुरक्षित जगह पर ले चलता हूं। नहीं, भगवान कृष्ण मुझे बचा लेंगे। नाव वाले ने बहुत कहा, पर मुनि नहीं माने। जब पानी और भी ज्यादा बढ़ गया, मुनि एक पेड़ पर चढ़ गए और वहां बैठकर भगवान को याद करने लगे। फिर एक हेलीकॉप्टर आया और बचाव दल ने रस्सी नीचे लटकाई। उन्होंने मुनि से कहा कि वो रस्सी पकड़ लें ताकि वे उन्हें बचा सकें। पर मुनि ने फिर मना कर दिया और कहा, नहीं, मेरे भगवान कृष्ण मुझे बचा लेंगे। इसके बाद बचाव दल को बिना मुनि को बचाए वापस जाना पड़ा। आखिर में बाढ़ के बहुत तेज पानी ने मुनि को पेड़ सहित भी बहा दिया और उनकी मृत्यु हो गई। जब मुनि स्वर्ग में पहुंचे तो उन्होंने भगवान कृष्ण से पूछा, भगवान, मैंने आपकी बहुत पूजा की, हमेशा आप पर विश्वास रखा, फिर जब मैं मुसीबत में था आपने मुझे क्यों नहीं बचाया? हे मुनिवर, मैंने आपको बचाने के लिए तीन बार कोशिश की थी। पहले मैंने गांव वालों को भेजा, फिर नाव वाले को और अंत में हेलीकॉप्टर वाले बचाव दल को। लेकिन आपने मेरी मदद को पहचाना ही नहीं। ईश्वर हमें विभिन्न रूपों में संकेत भेजता है, लेकिन हमें उन्हें पहचानने और स्वीकार करने की आवश्यकता होती है। हमें यह समझना चाहिए कि भगवान कृष्ण हमेशा हमारे साथ हैं और हमें सही दिशा में ले जाने के लिए विभिन्न माध्यमों से हमें संकेत देते रहते हैं। इसलिए हमें अपनी आस्था के साथ साथ जागरूकता और समझदारी को भी बनाए रखना चाहिए ताकि हम ईश्वरीय मार्गदर्शन को पहचान सकें और उसका अनुसरण कर सकें। यह कहानी हमें यह भी सिखाती है कि कठिन समय में भी हमें अपनी बुद्धिमत्ता और विवेक का इस्तेमाल करते हुए सही निर्णय लेना चाहिए। आस्था और कर्म का संतुलन ही हमें जीवन की परीक्षाओं में सही मार्ग दिखा सकता है।